Audio Jungle.
अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Aaliya's cuisine. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ winter special रेसिपी। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सरसों वाली मसाला fish curry, जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाली है फ्रेंड्स, और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए हमें किस तरह बनाना है, चलते हैं हम किचन में। यहाँ पर हमने लिए वन के जी फ़िश, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है हमने और एक लेमन का जूस भी लगा दिया इस पर। अब हमें इसे मैरिनेट करना है। तो सबसे पहले हम डाल लेंगे वन टेबल स्पून नमक, वन टीस्पून हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, वन टीस्पून ही हम डाल देंगे रेड चिली पाउडर। इन सभी मसालों को डालने के बाद हम फ़िश पर अच्छे से लगा लेंगे। ये जो मसाले हैं इसको अच्छे से हम मैरिनेट कर लेंगे ताकि जो फ़िश है इसमें फीकापन ना रहे, मसालों में अच्छे अंदर तक फ्लेवर आए। तो इनको बहुत ही अच्छे से लगा लेते हैं हम। फ्रेंड्स, हमारी जो फ़िश है यहाँ पर रेडी है मैरिनेट होने के लिए। इसको रख देते हैं हम रेफ्रिजरेटर में एक घंटे के लिए। इधर हमें सरसों वाला मसाला तैयार करना है। तो हम दो बड़े टमाटर ले लेंगे, इनको रफली चॉप कर लिया है, इनको डाल देंगे हम जार के अंदर। वन टीस्पून हम डाल देंगे ज़ीरा, वन टेबल स्पून हम डाल देंगे इसमें खड़ा धनिया, हाफ टी स्पून काली मिर्च डाल देंगे, वन टेबल स्पून हम डाल देंगे बड़ी हुई सरसों, जो मोटी वाली सरसों होती है ना वो। इसमें बारीक सरसों का इस्तेमाल ना करें, वो कड़वी होती है, मोटी सरसों का ही इस्तेमाल करें। नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे, रेड चिली पाउडर भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करिए। पानी डालते हुए इसको अच्छा सा ब्लेंड कर लेंगे हम। तो देखिए इसको बहुत ही अच्छे से हमने ब्लेंड कर लिया है। अब मैं एक बड़ा चम्मच इसमें जिंजर और गार्लिक का पेस्ट डालूंगी। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप जिंजर गार्लिक डालकर ही इसको ब्लेंड कर लीजिए अच्छे से। तो फ्रेंड्स, हमारा ये जो मसाला है ये तो रेडी है बनकर, इसको रख देते हैं हम साइड में। दो बड़े प्याज हैं, इसको भी हमने पेस्ट बना लिया है। और हमारी जो फ़िश है इसको भी एक घंटा हो चुका था, इसको हमने निकाल लिया है फ्रिज से बाहर। इधर हम कढ़ाई रख देते हैं, गैस को ऑन कर लेते हैं और इसमें हम डाल लेंगे सरसों का तेल, क्योंकि सरसों वाली फ़िश बना रहे हैं हम तो सरसों का तेल ही इसमें हम इस्तेमाल करेंगे। इसको अच्छे से हॉट करना है हमें जब तक कि इसमें से धुआं ना आने लगे।
तो फ्रेंड्स, इसको हाई फ्लेम पर गर्म करने के बाद अच्छे से इसमें हम फ़िश के पीस जो हैं फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है। और इसको तब तक हम फ्राई करेंगे जब तक कि इसका जो पानी है ये सूख नहीं जाता। दो से तीन मिनट के बाद हम इसको पलटते हुए दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा हम केयरफुली इसको जो है फ्राई करेंगे ताकि इसके जो पीसेस हैं ये टूटे ना, ये बहुत ही नाजुक होती है। तो बहुत ध्यान से हमें केयरफुली इसको फ्राई करना है। फ्लेम को हमें हाई ही रखना है। देखिए फ्रेंड्स, मुझे बस इतना ही फ्राई करना था। अगर आपको गोल्डन कलर चाहिए तो आप इसको थोड़ा और ज़्यादा फ्राई कर सकते हैं। मैंने इसको इतना ही फ्राई किया है, बस इसे निकाल लेते हैं बाहर। और यहाँ पर हमारी फ़िश जो है रेडी है फ्राई होकर, इसको रख देते हैं हम साइड में। और यहाँ पर हम वही वाला सरसों का ऑयल जो है इसको गर्म होने देंगे। इसमें हम डाल लेंगे कुछ मेथी दाने। वो जो प्याज का हमने पेस्ट तैयार करा था ये भी डाल देते हैं हम। ये डालते हुए हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि ये जो प्याज है इसमें लाइट पिंक सा कलर नहीं आ जाता। इसको बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है, इसका कच्चापन हमें पूरा दूर करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ये प्याज का पेस्ट है ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हमने जो सरसों वाला मसाला रेडी करके रखा था ये डाल देते हैं हम। ये डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करते हुए साथ में इसको भी भूनते जाएंगे। हाई फ्लेम पर ही हमें मसाले को रेडी कर लेना है भूनते हुए, और जो स्पून है लगातार हम चलाते रहेंगे। हमारा फ़िश का जो मसाला है जितना ज़्यादा अच्छा भुनाई करेंगे हम इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको छः से सात मिनट हो गए हैं, ये बहुत ही अच्छे से भुन रहा है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं दही। एक कटोरी हमने दही लिया है, इसको अच्छे से बीट करके डाल दिया है। दही डालने के बाद भी हम इसे और अच्छे से भून लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मसाला है इसमें अच्छे से दाने पड़ गए हैं। बस इसको इसी तरह से हमें अच्छे से भूनना था। अब यहाँ पर हम थोड़ा पानी ऐड कर देंगे इसमें। आप पानी अपने हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं, जितनी आपको ग्रेवी चाहिए। मैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड कर रही हूँ। चार से पाँच हम हरी मिर्च डाल देंगे। और एक मिनट तक हम इसको पकाने के बाद इसमें डाल देंगे हम फ़िश के पीसेस। एक एक करके हम इसको अरेंज कर देंगे। कभी भी फ़िश को आपको बनाना हो फ्रेंड्स तो आप बड़े बर्तन का इस्तेमाल करिए, क्योंकि फ़िश बहुत नाजुक होती है तो हमें इसे थोड़े दूर दूर ही इसको, इसके पीसेस को रख कर बनाना होता है। देखिए जिस तरह से मैंने इसको अरेंज किया है, बिल्कुल ऐसे ही हमें इसको रखना है। एक से दो मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम पर बनाने के बाद इसके पीस जो हैं इसको पलट देती हूँ मैं एक बार। आराम आराम से हम इसके पीस को जो है ये साइड चेंज कर देंगे और इसको कवर करके अब पकने देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच से सात मिनट हो गए हैं। इस पर मैं कड़ी पत्ता डाल रही हूँ। टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। ये मैंने अपनी चॉइस से डाला है। और यहाँ पर हम हरा धनिया भी डाल देंगे इसमें। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको दो मिनट के लिए कवर रहने देंगे। दो मिनट के बाद देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो फ़िश है ये बिल्कुल रेडी है और माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है फ़िश में से। इसको हम निकाल लेते हैं सर्विंग प्लेट में। तो फ्रेंड्स, हमारी जो सरसों वाली मसाला फ़िश है ये रेडी है बनकर। ये बहुत ही अच्छी बनी है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लाजवाब बना था फ्रेंड्स। आप इसको बनाएंगे तो आपको ये ज़रूर पसंद आएगी इंशाअल्लाह। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।